Hello everyone, welcome back to the channel. तो वेलकम आप सभी का Day one of JEE Advanced में। हम 100 डेज तक JEEAdvanced के कुछ बहुत ही लॉजिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं और ट्राई करेंगे कि अराउंड 10 क्वेश्चंस डेली सॉल्व करें। तो आज हमारे पास कैलकुलस के 10 इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स हैं और पहला लॉजिकल प्रॉब्लम हमारे पास ऐसा है, तो एक बार रीड कर लेते हैं। तो पी एक्स एक मोनिक पॉलिनोमियल है। अब ये मोनिक पॉलिनोमियल क्या होता है? मोनिक पॉलिनोमियल मतलब जिसका लीडिंग कोफिशिएंट, हाईएस्ट डिग्री का जो कोफिशिएंट है वो 1 होता है और वो इस, इसको सेटिस्फाई कर रहा है ऐसा। अब एक बार पी ऑफ एक्स अपने पास आ जाए, फिर हमें mod p of mod x का ग्राफ बना के देखना है कितने पॉइंट्स पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है। अब अप्रोच कैसे करें अपन, है ना, आप पॉज करके सोच सकते हो, मैं सीधा अप्रोच पर आ रहा हूँ। तो जैसे यहाँ पर अब देखो कि मान लो कोई मोनिक पॉलिनोमियल है, तो अपन पहले डिग्री की बात करते हैं, है ना। तो हमारे पास जैसे ए एन होता है, एक्स की पावर एन होगा और ऐसे चलता जाएगा। तो अगर ये चीज़ अपन यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो लीडिंग कोफिशिएंट तो 1 है, तो सिर्फ x की पावर n से शुरुआत होगी। तो जैसे यहाँ पे टू एक्स प्लस वन और उसकी पावर में हमारे पास n आ जाएगा और आगे और भी बहुत सारे टर्म्स आएंगे, मैं सिर्फ डिग्री कंपेयर कर रहा हूँ लेफ्ट साइड राइट साइड में। लेफ्ट साइड में हमारे पास x माइनस सेवन है, इक्वल टू में राइट साइड में आएंगे तो एट एक्स है और p ऑफ एक्स लोगे तो सिंपल x की पावर n आएगा। तो अब आप यहाँ पर क्या देख सकते हो, जैसे यहाँ पर x और टू एक्स की पावर n जब ये मल्टीप्लाई होंगे तो 2 की पावर n x की पावर n प्लस वन, ये सबसे बड़ी डिग्री का टर्म बनेगा और इधर एट एक्स की पावर n प्लस वन बनेगा। तो जब अपन इसे कंपेयर करते हैं तो हमारे पास n की वैल्यू 3 आ जाती है, मतलब ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, है ना, और मोनिक है, लीडिंग कोफिशिएंट 1 है, मतलब इसके 3 रूट्स होंगे। तो ये x minus alpha into x minus beta into x minus gamma, इस टाइप का ये होगा। अब हमारे पास ये चैलेंज है कि अपन अल्फा बीटा गामा 3 रूट कैसे निकालें, और अब यहाँ से लॉजिकल पार्ट शुरू होता है। जैसे लेफ्ट साइड देखो 0 कब है, जैसे यहाँ x माइनस सेवन फैक्टर है, तो मैं क्योंकि L H S R H S बराबर है तो मैं यहाँ पर x को रख दूंगा इक्वल टू सेवन, तो लेफ्ट साइड क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, 0 इंटू पी ऑफ फिफ्टीन, तो लेफ्ट साइड ऑफकोर्स 0 हो गया। राइट साइड में क्या होगा, 7 रखूंगा तो eight into seven into P of seven, fifty six तो अब 0 होता नहीं बेटा, तो पी ऑफ सेवन जीरो हो गया, मतलब वन ऑफ द रूट्स जो अपने पास आया है अल्फा, इसकी वैल्यू 7 आ जाएगी। ऐसे ही एक और रूट निकालने के लिए मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, मैं ये जो x अपने पास है यहाँ पे, मैं इस x को 0 रखने वाला हूँ ताकि राइट साइड 0 हो जाए। तो राइट साइड 0 हो जाएगी अगर मैं x को 0 रखूंगा, eight into zero into P zero. Left side में क्या आएगा, लेफ्ट साइड में आएगा माइनस का सेवन पी ऑफ वन और राइट साइड में 0, तो इसका मतलब ऑब्वियसली पी ऑफ वन जीरो है, तो इसका एक और रूट हमारे पास हो गया 1 के बराबर। तो एक रूट सेवन इसको 0 करके आगे, x बराबर 7 रख के एक इसको करके आगे। अब अपन यहाँ पर क्या करते हैं, एक बार इसके केस के अंदर p ऑफ सेवन हमें पता है 0 होगा, तो अपन इसके लिए क्या करते हैं, ये टू एक्स प्लस वन को सेवन बनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो अपन दोनों तरफ क्या करते हैं, टू एक्स प्लस वन कब होता है सेवन, चेक कर लेते हैं। टू एक्स प्लस वन खुद होता है सेवन जब एक्स होता है थ्री, तो दोनों तरफ आप एक्स को थ्री रख दो, तो three minus seven into P of two into three plus one, और राइट साइड में आ जाएगा eight into three into P of three. बात समझ रहे हो आप मेरी? तो पी ऑफ सेवन खुद जीरो के बराबर है, है ना, तो इसका मतलब एट थ्री फोर तो जीरो होगा नहीं, मतलब पी ऑफ थ्री भी जीरो, तो तीसरा रूट आ गया थ्री के बराबर। तो मतलब हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल तैयार है x minus seven into x minus one into x minus three. अब अपन इस क्यूबिक पॉलिनोमियल का ग्राफ बनाएंगे और फिर mod p of mod x बनाना चाहते हैं। तो mod p of mod x कैसे बनाएंगे, चलो अपन इसकी बात करते हैं। तो mod p of mod x बनाने के लिए अपन को ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ कर्व लगाने की जरूरत यहाँ पर पड़ेगी। तो अपन ये देखते हैं कि अपन इसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ कर्व जो है वो किस तरह से लगा सकते हैं। तो पॉलिनोमियल कुछ ऐसा है अपना x minus one, x minus three, x minus seven, ठीक है। ये मान लो अपना एफ एक्स है। अब आपको एफ एक्स नहीं चाहिए बेटा, आपको चाहिए mod of f of mod x. बात समझ रहे हो आप मेरी? तो एफ ऑफ मॉड एक्स कब बनता है, जब जैसा ग्राफ राइट में वैसा लेफ्ट में बना देते हैं और होल मॉड लेते हैं तो जो चीज नीचे होती है वो ऊपर आ जाती है। तो अपन शार्प टर्न काउंट कर लेंगे जहां पर नॉन डिफरेंशिएबल है। तो पहले ये बनाते हैं, तो इसके जो रूट्स होंगे अपने पास है ना, एक रूट आएगा वन, एक रूट आएगा थ्री, एक रूट आएगा सेवन, और जीरो पे वैल्यू अगर आप यहाँ पे निकालोगे तो माइनस ट्वेंटी वन आएगी। तो ये यहाँ से आएगा स्मूथ ग्राफ, ऊपर जाएगा, फिर वापस कुछ पार्ट में नीचे जाएगा और फिर इन्फिनिटी तक चला जाएगा। अब जैसा आपके पास राइट में है वैसा ही आप लेफ्ट में बना दो, तो जैसा राइट में था वैसा ही आपने क्या किया, लेफ्ट में बना दिया। तो देखो पहला शार्प टर्न तो यहाँ पर आ गया। उसके बाद जब आप यहाँ पर मॉड लेंगे बेटा तो जो चीज नीचे थी यहाँ पर ये वाला पार्ट ये ऊपर आ जाएगा। तो फिर अब आपके पास यहाँ पर दोबारा शार्प टर्न आएगा ये वाला, है ना, और ये ऐसे जा रहा था। फिर इधर भी जो चीज आपके पास नीचे थी ये अब नीचे नहीं रहेगी, ये वाला पार्ट भी आपके पास कहाँ आ जाएगा, इस तरह से ऊपर आ जाएगा। तो अब अपन यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास कितने शार्प टर्न आए। अगर हम इस नेगेटिव वाले पार्ट को क्या कर लेंगे, मॉड लेने पर ऊपर ले जाएंगे। तो जहां जहां पर भी आपको लग रहा है शार्प टर्न है उनको अपन यहाँ पर आराम से क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। तो अगर अपन यहाँ पर अब काउंट करें तो अपन देख सकते हैं हमारे पास कितने पॉइंट्स आ रहे हैं। तो आप यहाँ देखेंगे तो one two three four five six seven. तो इस तरह से अगर अपन देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पर टोटल सेवन पॉइंट्स जो है वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो अगर अपन देखें तो आंसर हमारे पास ए बी सी डी जो ऑप्शंस है इसके अंदर, इसमें बी ऑप्शन अपना आंसर हो जाएगा। तो पॉलिनोमियल निकालना, डिफरेंशिएबिलिटी के पॉइंट्स चेक करना और मॉड का ग्राफ बनाना, तो काफ़ी चीज़ें अपन ने इसके अंदर सीखी है। सेकंड बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, इस पे अपन आते हैं। यहाँ पर एफ डैश ए निकालना है और एफ डैश ए निकालने के पहले ये कंडीशन अपन को यहाँ पर दे रखी है। क्या कंडीशन दे रखी है वो भी देख लेते हैं। अपन को इन्होंने यहाँ पर बोला है कि जो हमारा कॉस ए है ये ए के बराबर, तो मतलब जैसे मान लो आप एफ ऑफ ए निकाल रहे हो तो आपके पास क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पर आप जैसे रख दोगे ए तो ये बन जाएगा कॉस ए, और कॉस ए की वैल्यू ए है, तो ये पूरा आपके पास बन जाएगा ए। फिर से कॉस ए आएगा, उसकी वैल्यू भी आपके पास ए आएगी, फिर बाहर वाले कॉस में जाएगा, फिर से कॉस ए आएगा, उसकी वैल्यू भी ए है, वो फिर से कॉस में जाएगा। तो ये cos A cos A cos A होता होता एफ ऑफ ए आ जाएगा ए। मतलब मैं जितने भी cos of cos of cos of cos लगा दूं, अगर मैं अंदर ए डाल रहा हूं तो मेरा फाइनल आउटपुट ए आएगा। इसी बात का यूज अपन डिफरेंशिएशन में करेंगे बेटा। तो पहले एफ डैश एक्स निकालें, तो चेन रूल से निकालेंगे, है ना। तो चेन रूल से अगर अपन पहले डिफरेंशिएशन करें तो पहले बाहर वाले कॉस का करो तो वो माइनस साइन हो जाएगा। अब अंदर बहुत सारे कॉस होंगे, है ना, कितने कॉस होंगे, एक दो तीन चार पांच, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, मैं बस अभी यहाँ पे कॉस पांच बार ये लिख रहा हूँ। फिर अब आप यहाँ पे इंटू के अंदर फिर से जाओगे, फिर अब आप इस पांच वाले कॉस का करोगे तो फिर से आपके पास यहाँ पे माइनस साइन आएगा और अंदर बचेंगे चार बार cos of cos of cos of cos of x. फिर आप अंदर वाले का फिर से करोगे चेन रूल से तो कॉस का फिर से माइनस साइन आएगा और फिर अब इस बार अंदर cos of cos of cos of तीन बार बचेंगे एक्स। इस तरह करते जाएंगे अपन बेटा। अगले में आएगा वापस माइनस साइन, है ना, तीन बार कॉस का डिफरेंशिएशन करेंगे चेन रूल से, अंदर cos of cos of x बच जाएगा अपने पास दो बार। फिर से वापस cos of cos of x का करोगे अगर आप तो माइनस साइन आएगा, अंदर कॉस एक्स बचेगा और फिर से अगर आप कॉस एक्स का कर दोगे तो यहाँ पे माइनस साइन एक्स आ जाएगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्या करोगे, आप जैसे ही यहाँ पर ए रखने की कोशिश करोगे तो जितने भी कॉस है बेटा ए रखने पे कितने भी कॉस ऑफ कॉस लगा लो, कॉस ए ए है तो ये सारे ए बन जाएंगे। तो ये सारे छह टर्म्स हैं, सारे के सारे माइनस साइन ए है। तो अपना ये जो एफ डैश एक्स आ रहा है ये किसके बराबर आ जाएगा, minus sine A whole power में आ जाएगा सिक्स। और आप इसको साइन ए की पावर सिक्स भी लिख सकते हो, जिसको आप साइन स्क्वायर ए का होल क्यूब लिख सकते हो बेटा। और साइन स्क्वायर ए क्या होगा, one minus cos square A का होल क्यूब, और कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू ए स्क्वायर आ जाएगी। तो आंसर आ गया वन माइनस ए स्क्वायर का होल क्यूब। अब आप वन माइनस ए स्क्वायर का होल क्यूब यहाँ पर क्या कर सकते हो, एक्सपेंड कर सकते हो, तो वहां से आप देखेंगे कि आपके पास बी ऑप्शन आ जाएगा। तो मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन का बड़ा ही प्यारा सा सवाल था, है ना, चेन रूल लगाना भी था और साथ में जो रिलेशन दे रखा था उसका अपन को यहाँ पर यूज भी करना था। नेक्स्ट वाले पर आते हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक डरावनी सी फंक्शनल इक्वेशन है, एक बार पढ़ लेते हैं इसे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है f of x plus x square minus four x y into f of x plus three y minus one, वापस x y minus six y square f of two x plus y और four x square y square है। काफी सोचना पड़ सकता है यहाँ, तो मैं यहाँ पर आपको दो हिंट देखना बता रहा हूँ। पहली बात सुनो मेरी, क्वेश्चन में कहीं पर भी डिफरेंशिएबल फंक्शन नहीं लिखा है, तो मैं फर्स्ट प्रिंसिपल से एफ डैश एक्स बनाने की कोशिश नहीं करूंगा। मैं जैसे फंक्शंस के अंदर कुछ ना कुछ पुट करता हूं वैसे पुट करूंगा। तो मैं पहली चीज ये सोच रहा हूं कि मैं पुट करूंगा y की जगह पुट करूंगा ताकि सिंगल वेरिएबल में फंक्शन आ जाए। तो ये हो गई मेरी पहली बात। दूसरी बात मैं आपको ये कह रहा हूं कि यार हमें एफ ऑफ एक्स चाहिए, तो मैं इसको हटाना चाहता हूं, ये मेरे किसी काम का नहीं है, तो मैं ऐसा y पुट करना चाहता हूं जिससे मैं ट्राई करता हूं कि ये थोड़ा सिंपल बन जाए, कट हो जाए या सिंप्लीफाई हो जाए। तो बेटा अगर अपन देखें कि x plus three y टू एक्स प्लस वाई के बराबर कब होता है, तो यहाँ से ना मुझे ये हिंट मिला कि टू वाई बराबर एक्स पे होता है, यानी y को अपन एक्स बाई टू से रिप्लेस कर देते हैं। अब ये करोगे तो मजा आ जाएगा और क्वेश्चन हो जाएगा। क्या होगा क्यों होगा देखते हैं। Y बराबर एक्स बाई टू रखो तो f of x as it is रहेगा अपने पास। यहाँ पर बेटा फोर एक्स वाई में y की जगह एक्स बाई टू रखोगे तो four x into x by two, two x square होता है। एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर जाएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर आएगा, और यहाँ आप y बराबर एक्स बाई टू रखोगे तो x plus three x by two ऐसा बन जाएगा। तो अब देखो y हटा रहा हूं मैं, एक माइनस वन है, और इधर आएंगे बेटा यहाँ पे रखेंगे y की जगह एक्स बाई टू तो x into x by two और six into x by two का होल स्क्वायर यानी six x square by four, six x square by four को अपन three x square by two भी लिख सकते हैं। तो मजे की बात यह है कि ये बाहर माइनस एक्स स्क्वायर ही बन रहा है और यहाँ y बराबर एक्स बाई टू रखोगे तो ये भी यही बनेगा। तो ये फायदा है जिसकी मैं आपसे बात कर रहा था। और यहाँ जब y की जगह एक्स बाई टू रखोगे तो एक्स स्क्वायर बाय फोर इस फोर से कट होके x की पावर फोर दे देगा। तो ये पूरा पार्ट देखो अपना कैंसिल हो गया एक सिंपल सब्सटीट्यूशन पे। हाँ सोचना पड़ेगा, वन अब उधर भेज देंगे तो एफ एक्स आ गया वन प्लस एक्स की पावर फोर। अब बेटा वन प्लस एक्स की पावर फोर तो खुद ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो ही होता है, तो आपको यहाँ मॉड लेने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस एक्स की पावर फोर और ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। अब ये सॉल्व करना है, एक तरफ ले जाएंगे तो हम देखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर आ जाएगा जीरो। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू दो आएंगी, एक आएगा वन और एक आएगा माइनस वन, तो इन टोटल दो सॉल्यूशन। तो सब्सटीट्यूशन वाली फंक्शनल इक्वेशन है, देखकर नहीं पता चलता, पर बहुत ही क्लेवर तरीके से अपन ने y को रिमूव करा है और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू अपन ने यहाँ पर निकाली है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपने पास यहाँ पर आएगा, ये क्वेश्चन लिमिट्स का आएगा, तो इसमें थोड़ी सी लिमिट यहाँ पर दिख नहीं रही तो मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आपके पास अगर आप देखोगे तो यहाँ इंटीग्रेशन में ऊपर बीटा है तो यहाँ पर अल्फा आएगा ना, तो ये थोड़ा सा अपन चेंज कर लेंगे। मैं यहाँ कलर चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा दिखने लग जाएगा, है ना। तो अब यहाँ पर अगर अपन देखें तो देखो अल्फा बीटा इसके रूट्स हैं, एफ एक्स इवन फंक्शन है, ऑल्दो ये चीज देखते हैं यूज कब होगी कहाँ होगी बाद में होगी। तो ई की पावर में यहाँ पर एफ है, अगर आप पॉज करके चाहें तो कर सकते हैं। तो f of g x upon x minus alpha है, नीचे इंटीग्रेशन में ई की पावर में f of g x upon x minus alpha plus e की पावर में f of g x upon x minus beta, यहाँ डी एक्स मान सकते हैं। तो आप ट्राई कर सकते हैं, क्वेश्चन ये डिफिकल्ट नहीं है, बस यहाँ फैक्टराइजेशन करना है, ये अपन को यूज करना है। तो यहाँ पर ही हो जाएगा a into x minus alpha x minus beta, ये जी एक्स का अपन ने फैक्टराइजेशन कर दिया। अब आप जी एक्स को ना यहाँ पे सब जगह पुट कर दो, इधर इधर इधर, तो जैसे यहाँ पे नीचे एक्स माइनस अल्फा से ये एक्स माइनस अल्फा कट जाएगा, तो ये ऊपर बन जाएगा इंटीग्रेशन में ई की पावर एफ के अंदर a times x minus beta, ठीक है। फिर नीचे अगर अपन जाएंगे तो यहाँ पर भी आएगा e की पावर में f a times x minus beta, plus में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो e की पावर में इस बार x माइनस बीटा कटेगा तो f में आ जाएगा a times x minus alpha. और इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ कर रहे हैं अपन, इंटीग्रेशन कर रहे हैं बेटा अल्फा से बीटा, और इसको अपन i मान लेते हैं। तो इसके अंदर अपन क्या करेंगे, अपन किंग प्रॉपर्टी लगा देंगे। F ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन a से b कर रहे हैं तो अपन a plus b minus x भी कर सकते हैं। F इवन फंक्शन है, ध्यान रखना। तो किंग लगाओगे तो आप क्या करोगे, x को alpha plus beta minus x इससे रिप्लेस कर दोगे बेटा, जैसे यहाँ पर, तो यहाँ alpha plus beta minus x करोगे ना तो क्या होगा, ऊपर a तो बाहर है, alpha plus beta minus x और एक ये बीटा कट जाएगा तो ये बन जाएगा अल्फा माइनस एक्स। और क्योंकि f इवन फंक्शन है तो आप इसको अल्फा माइनस एक्स की जगह एक्स माइनस अल्फा भी लिख सकते हो, नेगेटिव लेने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नीचे भी अगर आप ऐसा ही करोगे तो e की पावर में यहाँ पर जो आपके पास f आ रहा है, इधर भी आप alpha plus beta minus x रखोगे, बीटा जो है वो यहाँ से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास क्या बचेगा, a के साथ अल्फा माइनस एक्स, जिसको आप x माइनस अल्फा लिख सकते हो। इधर भी जब आप किंग लगाओगे तो e की पावर में f के साथ alpha plus beta minus x है, वो बीटा माइनस एक्स हो जाएगा, जिसको आप x माइनस बीटा भी लिख सकते हो। और ये भी i है बेटा, तो इनको अपन ऐड कर देंगे तो आप देखोगे यार डिनोमिनेटर सेम है, और जब आप इसे ऐड करोगे है ना, तो यहाँ पर x minus alpha x minus beta add हो जाएंगे, डिनोमिनेटर में भी वही x minus alpha x minus beta, तो टू टाइम्स i जो है ये वन बन जाएगा अल्फा से बीटा। तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास डिफरेंस बिटवीन द रूट्स के बराबर। और क्वाड्रेटिक में अगर आपको पता हो तो difference between the roots root d by mod a होता है, तो ये हो जाएगा root d by mod a. अच्छा यहाँ पे टू क्यों है, क्योंकि टू आई था तो वो टू नीचे चला जाएगा और बी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। तो दो चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है सीखने के लिए। पहली चीज तो किंग लगाना आना चाहिए, क्वाड्रेटिक का फैक्टराइजेशन करना आना चाहिए, दूसरी बात, और किंग लगा के ऐड करने से पहले एफ एक्स इवन फंक्शन है इसका अपन यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। तो लॉजिकल सवाल है। नेक्स्ट चीज के अंदर मैं आपको यहाँ पर लिमिट्स का सवाल है, आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं पॉज करके। मैं आपको यहाँ पर सब्सटीट्यूशन और सीरीज एक्सपेंशन पे थोड़ा सा एक बार एम्फेसिस कर देना चाहता हूँ। जनरली अपन साइन एक्स कॉस एक्स है ना, इन सब की सीरीज याद रखते हैं, tan x sine inverse x नहीं रखते हैं। आ, वैसे जरूरत नहीं पड़ती, पर इन केस जरूरत पड़े तो हमें पहले के तीन टर्म्स आने चाहिए। तो मैं यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स का सीरीज एक्सपेंशन लिख देता हूँ पहले तीन टर्म्स का। क्यों लिख रहा हूँ वो भी अपन बात करेंगे सॉल्यूशन करते हुए, आप भी खुद से ट्राई कर सकते हैं, हो सकता है आपका तरीका कुछ और हो। तो साइन इनवर्स एक्स का जो एक्सपेंशन होता है बेटा, पहले तीन टर्म ही होते हैं x plus x cube by six और प्लस में आ जाता है थ्री एक्स की पावर फाइव बाई फोर्टी ऐसा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखो इतना सारा साइन एक्स साइन एक्स दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मैं साइन एक्स को टी ले लूंगा। एक्स जीरो जा रहा है तो ऑब्वियस बात है बेटा साइन जीरो भी जीरो जाएगा तो टी भी जीरो आ जाएगा। अब चेंजेस क्या आएंगे, अगर अपन साइन एक्स को टी लेते हैं तो एक्स बन जाएगा साइन इनवर्स टी, तो ये आ जाएगा साइन इनवर्स टी।
इनटू में साइन के अंदर जो साइन एक्स है वो हो गया टी, साइन स्क्वायर एक्स को टी स्क्वायर लिख सकते हैं, और नीचे जो एक्स है ना बेटा ये हो जाएगा साइन इनवर्स टी की पावर सिक्स। अब देखो नीचे तो कर देंगे अपन standard limit, sine inverse x by x one होता है टेंडिंग टू जीरो पे, तो टी की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड, ये बाद में जाएगा बेटा वन। टी की पावर सिक्स के लिए ऊपर उतना सीरीज एक्सपेंशन लिखेंगे इन दोनों का जितने में टी की पावर सिक्स आता है। तो साइन टी का तो आई बिलीव आप सबको आता है, x minus x cube by three पढ़ा है आपने, तो t minus t cube by three factorial plus t की power five by five factorial. आगे टी की पावर सेवन आएगा पर वो हमें लेने की जरूरत नहीं क्योंकि नीचे टी की पावर सिक्स है। फिर साइन इनवर्स का मैंने आपके हेल्प के लिए लिख दिया, तो t plus t cube by six और साथ में आ जाएगा थ्री टी की पावर फाइव बाय फोर्टी और माइनस में टी स्क्वायर है, नीचे टी की पावर सिक्स है और स्टैंडर्ड लिमिट वाला पार्ट वन है। तो ये मैं अब चाहता हूं आप एक्सपेंड करो, तो आप देखोगे जैसे टी स्क्वायर वाला पार्ट इससे कट जाएगा, ऊपर टी की पावर सिक्स वाले टर्म्स को आप एक साथ लेकर नीचे से डिवाइड कर सकते हो। टी की पावर सिक्स से बड़े वाले हमारे किसी भी काम के नहीं है। बात समझ रहे हो आप मेरी, है ना? तो ये सीरीज एक्सपेंशन का और सब्सटीट्यूशन का ध्यान रखना है। एडवांस में भी आ सकते हैं लिमिट्स के, ऐसा जरूरी नहीं है कि मेंस में ही आएंगे सर लिमिट के, एडवांस में कैसे आ जाएंगे, आ सकते हैं, आप पीवाईक्यू में देखोगे मिलेगा। ओके, नेक्स्ट पे आते हैं। <coughs> तो यहाँ पर अगर अपन देखेंगे तो एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं, <coughs> वहां से पता चलेगा क्या लिखा हुआ है। तो हमें यहाँ पर दे रखा है y बराबर एफ ऑफ एक्स है और ये ओरिजिन से पास कर रहा है, ये बाद में वैल्यू निकालने में काम आएगा। अब देखो कभी भी अगर ऐसी फंक्शनल इक्वेशन हो जहां पर लिमिट्स जो है वो फाइनाइट है, तो आप इस पूरे को एक कांस्टेंट मान लो ए, क्योंकि मैं डेफिनेट इंटीग्रेशन कर रहा हूं जैसे जीरो से फाइव, तो मेरी जो फाइनल वैल्यू आएगी वो यहाँ पर ए के बराबर आएगी, ये बोल सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, y आपका एफ एक्स ये बेटा है ना, तो जीरो से पाई, जीरो से फाइव वाई डी एक्स को अपन ए मान लेते हैं। तो अब यहाँ से सिंपल सी इक्वेशन बन जाएगी, dy by D x आ जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस ए। अब बेटा डी एक्स उधर भेज के इंटीग्रेट कर लेंगे, तो y twenty seven minus a का इंटीग्रेशन हो जाएगा twenty seven minus a into x और प्लस में सी। अब ए और सी निकालने के लिए दो रिलेशन चाहिए, तभी हमारा फंक्शन y बराबर एफ एक्स आएगा। पहला रिलेशन बोला बेटा ओरिजिन से जा रहा है, तो y में जीरो रख दो, x में भी जीरो रख दो, तो c की वैल्यू भी अपने पास जीरो आ जाएगी। बड़ा ही सिंपल था। दूसरा अपने पास y, अब क्योंकि c तो जीरो हो गया, तो ये आ गया ट्वेंटी सेवन माइनस ए एक्स। अब a कैसे निकालेंगे, यहां से निकालेंगे बेटा। Y dx का जो इंटीग्रेशन है, y क्या था अपना ट्वेंटी सेवन माइनस ए एक्स, ये इंटीग्रेशन अपन ने a के बराबर माना था, तो अपन इसका इंटीग्रेशन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। ट्वेंटी सेवन माइनस ए बाहर आ जाएगा, x dx का इंटीग्रेशन आई थिंक अपन को आता है एक्स स्क्वायर बाई टू होता है, और उसकी लिमिट लगा देंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई टू, ये आ जाएगा अपने पास ए के बराबर। तो यहाँ से अब अपन जब सॉल्व करेंगे तो अपने पास ए की वैल्यू आ जाएगी, तो ये बनेगा ट्वेंटी सेवन इंटू ट्वेंटी फाइव, तो आई थिंक ये सिक्स सेवेंटी फाइव होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव ए बराबर टू ए आ जाएगा। तो सिक्स सेवेंटी फाइव बराबर अपने पास आ जाएगा आई थिंक ट्वेंटी सेवन ए, और अपन यहाँ से डिवाइड कर सकते हैं तो वहां से a बराबर 25 आ रहा है। कैलकुलेशन एक बार आई थिंक आप भी वापस चेक करें, तो 25 यहाँ रख देंगे तो y बराबर 2x हो गया। अब बोल रहा है प्रोबेबिलिटी बताओ कि a कॉमा b अगर 1 2 3 4 से आ रहे हैं विथ रिप्लेसमेंट, विथ रिप्लेसमेंट का क्या मतलब होता है कि जो नंबर पहले आया वो दोबारा भी आ सकता है। तो a और b चूज करने के क्या तरीके होंगे, a के भी चार तरीके हैं बेटा, b के भी चार तरीके हैं, यानी 4 इंटू फोर। और प्रोबेबिलिटी बतानी है y बराबर 2x को सेटिस्फाई करेंगे, तो अपन y की जगह b और x की जगह a रख देते हैं। तो b बराबर 2a के क्या क्या केस हो सकते हैं, जैसे a वन है, b टू हो गया, और a टू है तो b फोर, बस ये दो ही आ रहे हैं, थ्री सिक्स तो होगा नहीं, ये ऊपर आ जाएगा और यहाँ से प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो मिक्स एंड मैच कर सकते हैं, प्रोबेबिलिटी वाला क्वेश्चन में तो दम नहीं था, बट हाँ फंक्शनल इक्वेशन में ये कांस्टेंट वाली बात आई थिंक आपको जरूर सीखने को मिली होगी। और भी ऐसे क्वेश्चन आप ब्लैक बुक लगा रहे हो अगर एडवांस के लिए विकास गुप्ता में, तो आप कर सकते हो। ध्यान रहे बेटा ये series advance point of view से है। मान लो आप अभी बोर्ड की या मेंस की तैयारी कर रहे हो तो कोई बात नहीं, जब आप उनसे फ्री हो जाओ और एडवांस के लिए जब 50 डेज का टाइम बचे, आप तब एक दिन में दो वीडियो देख सकते हो 10-10 सवाल के लिए। बट हाँ बेनिफिट जरूर आपको मिलेगा अगर आप ये क्वेश्चन ट्राई कर रहे हैं, मान लो नहीं भी लग रहे हैं तो आप पहले समझ लें और फिर ये दसों क्वेश्चन को, सारे 10 क्वेश्चन को आप खुद से लगा सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लो और फिर 10 क्वेश्चन वापस लगा लो, तो काफी कुछ हमारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अच्छे सवाल हैं, है ना। ओके, तो नेक्स्ट पे आते हैं। आ, हमारा सेवेंथ क्वेश्चन, इसके अंदर यहाँ पर हमारे पास दे रखा है कंटिन्यूस डेरिवेटिव है, मतलब एफ डैश एक्स कंटिन्यूस है। तो अपन को ये इनइक्वालिटी सॉल्व करनी है और लैम्डा पे एफ एक्स की वैल्यू और म्यू माइनस पे एफ एक्स की वैल्यू दे रखी है, म्यू माइनस लैम्डा की मिनिमम वैल्यू पूछी है। तो अपन क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेबल फॉर्म में लाते हैं। तो two L N F x और प्लस के अंदर हमारे पास आ रहा है रूट में f square x plus one, ऐसा साथ में एफ डैश एक्स है हमारे पास, बाकी ये वाले पार्ट को उधर ले जाएंगे बेटा तो रूट में आ जाएगा f square x plus one. F square x plus one positive है तो अपन उससे डिवाइड भी कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा two L N F x, फिर यहाँ आ जाएगा अपने पास रूट में f square x plus one और साथ में अगर अपन देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ एफ डैश एक्स है और नीचे अपने पास आ जाएगा रूट के अंदर एफ स्क्वायर एक्स और प्लस में आ जाएगा वन और यहाँ पर आ जाएगा less than equal to d x, इधर वन है। अब अपन क्या करेंगे, दोनों तरफ डेफिनेट इंटीग्रेशन कर सकते हैं। इनइक्वालिटी के दोनों तरफ आप डिफरेंशिएशन नहीं कर सकते, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, आप सिर्फ डेफिनेट इंटीग्रेशन कर सकते हो। तो क्योंकि लैम्डा प्लस म्यू माइनस पे वैल्यू पता है हमें, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं लैम्डा से म्यू, इधर भी लैम्डा से म्यू इंटीग्रेट कर देते हैं, इधर भी हम इसे लैम्डा से म्यू इंटीग्रेट कर देते हैं। तो ये जो राइट साइड है यहाँ पर तो आपके पास म्यू माइनस लैम्डा आ जाएगा, वन का इंटीग्रेशन आता है आपको एक्स, लिमिट लगाओगे तो म्यू माइनस लैम्डा, तो आपको म्यू माइनस लैम्डा की वैसे भी यहाँ मिनिमम वैल्यू ही निकालनी, वो आपको लेफ्ट हैंड साइड से मिल जाएगी। अब लेफ्ट हैंड साइड में आप क्या कर सकते हो बेटा, जैसे सबसे पहले एफ ऑफ एक्स को टी ले लो, तो एफ ऑफ एक्स को अगर आप टी ले लोगे या एफ ऑफ एक्स को आप टेन थीटा भी ले सकते हो, आपके ऊपर है। तो एफ ऑफ एक्स को टी लोगे तो एफ ऑफ लैम्डा से एफ ऑफ म्यू है ना, टू टाइम्स टू बार आगे एल एन, और यहाँ पर आ जाएगा t plus root टी स्क्वायर प्लस वन ऐसा, और यहाँ पे डी टी और नीचे आ जाएगा root t square plus one. अब यहाँ मैं आपको प्रॉपर्टी बता रहा हूँ बेटा, तो ये मैं चाहता हूँ आप खुद ट्राई करें। ये आप जब देखोगे ओवरऑल ऊपर ऑड फंक्शन है, नीचे इवन फंक्शन है, odd upon even odd function होता है, और ऑड फंक्शन का माइनस ए से ए इंटीग्रेशन जीरो होता है, तो लेफ्ट हैंड साइड जीरो चली जाएगी, तो म्यू माइनस लेमडा की मिनिमम वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो इंटीग्रेट भी नहीं करना पड़ा, ऑड फंक्शन का इंटीग्रेशन माइनस ए से जीरो ये यूज कर लिया। बस ये मैं आपको बताना चाहता था कि इनइक्वालिटी के दोनों तरफ आप डेफिनेट इंटीग्रेशन कर सकते हो, इनडेफिनेट नहीं कर सकते, डिफरेंशिएशन नहीं कर सकते। और अगर आप यहाँ तक मेरे पास वीडियो में बने हो तो मैं आज आपको एक बहुत अच्छा कंसेप्ट बताने जा रहा हूँ। आपने area under the curve y d x से देखा होगा, आपने area under the curve x d y से देखा होगा, आज मैं आपको area under the curve using polar coordinates बताने वाला हूँ। तो पोलर कोऑर्डिनेट्स का क्या मतलब होता है, अगर आपको नहीं पता तो एक बार बता दूं। मान लो ओरिजिन से कोई पॉइंट है यहाँ पर एक्स कॉमा वाई, और इसका ओरिजिन से डिस्टेंस है मान लेते हैं आर, और ये एंगल है थीटा। तो आप एक्स कोऑर्डिनेट को आर कॉस थीटा ले सकते हो और वाई कोऑर्डिनेट को आर साइन थीटा ले सकते हो, ऐसा। और, और एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं कि अगर अपन किसी आर्क को, कर्व को अपन आर्क में डिवाइड कर सकते हैं, और अगर अपन किसी आर्क को इंटीग्रेट कर रहे हैं तो उसके लिए अपन half into r square into d theta का इंटीग्रेशन कर सकते हैं। जैसे आप y d x x d y लेते हो, वैसे अगर आप आर और डी थीटा के सिस्टम में आर्क को area under the curve integrate कर रहे हो तो आप ये कर सकते हो, और लिमिट हमेशा थीटा की लगेगी। तो अब फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो थीटा हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर ही होगा, और इस कर्व का इंटीग्रेशन करना है। अब, अब ग्राफ बनाने के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये हम बना नहीं सकते, मतलब वैसे बना सकते हैं बट लेंदी है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पोलर कोऑर्डिनेट यूज करेंगे बेटा। एक्स को ले लेंगे आर कॉस थीटा, वाई को ले लेंगे आर साइन थीटा। अब देखो यहाँ से अब आपको मजा आएगा। तो x square plus y square यहाँ से करोगे बेटा तो ये आ जाएगा आर स्क्वायर, है ना। इस एक्स स्क्वायर को नीचे भेज दो, y square upon x square करोगे, r square sine square upon r square cos square, तो ये टेन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, पहली चीज। और y बराबर x के साथ करना है, मतलब मान लो ये जैसे आपकी एक आर्क है और y बराबर x कर रहे हो तो आपको आर्क के ये छोटे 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 टुकड़ों का एरिया लेना है, तो आपको देखना पड़ेगा थीटा कहाँ से कहाँ जा रहा है। जैसे जीरो से तो शुरू होगा, फिर कहाँ तक जा रहा है, कहाँ पर जाकर रुक गया, हमें ये देखना पड़ेगा। तो कहाँ जाकर रुकेगा, इसके साथ सॉल्व कर लेते हैं। वहां पे रुकेगा जहां आर साइन थीटा किसके बराबर है, आर कॉस थीटा। एक्स और वाई को हमने पोलर में लिखा है, तो टेन थीटा बेटा हमारे पास आ जाएगा वन के बराबर। तो टेन थीटा हमारे पास क्या आ जाएगा वन। तो टेन थीटा वन कब होता है, टेन थीटा हमारे पास वन होता है बेटा पाई बाय फोर पे। तो आप इंटीग्रेशन करोगे half r square d theta का जीरो से पाई बाय फोर, और डिपेंडिंग अपॉन ये अपन ने जो कर्व बनाया था और अपन ने जो पुट किया था, हमारा आर स्क्वायर बड़ा ही सिंपल आ रहा था टेन स्क्वायर थीटा। मतलब आपको कुछ नहीं करना है, मतलब कुछ तो करना है ऑफकोर्स। आपको क्या करना है, जीरो से pi by four half tan square theta d theta का इंटीग्रेशन करना है। ये अब आप आई थिंक आराम से कर सकते हो टेन स्क्वायर थीटा को sec square theta minus one में बदल के।
तो आप पोलर कोऑर्डिनेट से एरिया अंडर द कर्व निकाल सकते हो, एक्स वाई को r cos theta r sine theta लेकर, और आर्क बन रही है तो half r square d theta उसका एरिया अंडर द कर्व होगा अगर थीटा की लिमिट आप सही से लगाएंगे तो। तो ये जरूर आई थिंक कंसेप्ट अगर कभी कोई अच्छा क्वेश्चन आता है एरिया अंडर द कर्व का एडवांस में तो ये काम आ सकता है। नेक्स्ट हमारे पास कैलकुलस में डिफरेंशियल इक्वेशन का है, ऐसे क्वेश्चन मेंस में भी आते हैं तो अगर आप देख रहे हैं तो वो भी रिवाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर बोल रहा है tangent to a curve intersects y axis at point P, line perpendicular to this tangent through P passes through one comma zero, है ना। फाइंड द डिफरेंशियल इक्वेशन। तो सिर्फ डिफरेंशियल इक्वेशन ही निकालनी है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे ये कर्व है तो अपन इसमें क्या करते हैं बेटा, जनरल पॉइंट लेते हैं एक्स कॉमा वाई, है ना, कोई भी एक पॉइंट है। अब इस बार एक्सिस को कैपिटल एक्स कैपिटल वाई लिखा जाता है। तो अपन ने क्या किया है, लाइन परपेंडिकुलर टू टेंजेंट बनाई है और वहीं बनाई है इसी पॉइंट पे, तो ये एक तरह से नॉर्मल हो गया बेटा, और ये वन कॉमा जीरो से जा रहा है। तो अपन कैसे लिखते हैं नॉर्मल की इक्वेशन, पहले तो पॉइंट स्लोप फॉर्म लगाएंगे, y minus y x minus y, d y by d x tangent का स्लोप होता है, तो m one m two minus one से नॉर्मल का स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस का d x by d y. अब अपन क्या करेंगे बेटा, इसमें वन कॉमा जीरो सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो x की जगह वन और कैपिटल वाई की जगह जीरो, तो minus y upon one minus x, इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस में d x by d y के बराबर। अब अपन दोनों तरफ क्या कर सकते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो एक बार अगर आप क्वेश्चन वापस पढ़ोगे <coughs> तो वहां से आपको थोड़ा सा इसका अच्छा आइडिया लग सकता है। मतलब क्वेश्चन के अंदर एज सच है ज्यादा कुछ भी नहीं, बस आपको ये है कि किसी तरह से उस इक्वेशन को लिखना आना चाहिए। तो अपन ने भी वही किया, अपन ने बस इक्वेशन लिख दी है, y minus capital Y minus small y, capital X minus small x, और अपन ने उसको क्या कर दिया यहाँ पे मल्टीप्लाई uh, करने की यहाँ पर कोशिश करिए। अब अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं और टर्म्स को एक तरफ ले जा सकते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वाई डी वाई और इधर आ जाएगा एक्स डी एक्स और माइनस में आ जाएगा हमारे पास डी एक्स। और इनको भी अगर आप चाहो तो एक तरफ यहाँ पर ले जाने की कोशिश कर सकते हो। एक सेकंड, अपन ने लिखा तो सही है ना, tangent to a curve intersects y, अच्छा ओके सॉरी मैंने इक्वेशन गलत बना दी, tangent to a curve intersects y axis at P, अच्छा मैंने पी इसको ले लिया, तो एक बार कोई नहीं वापस सॉल्व कर लेते हैं। तो एक बार इसको इरेज कर देते हैं अपन। तो इन्होंने बोला है कि कर्व पे अपन ने क्या किया है, टेंजेंट यहाँ पे बना दिया और टेंजेंट जो है वो वाई एक्सिस को पी पे कट कर रहा है। मेरे को लगा कि पी वो ही पॉइंट है जो कर्व पे, तो क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे। और फिर वो जो पॉइंट है वो पी पे कट कर रहा है वाई एक्सिस को, और फिर उस पी पॉइंट पे अपन ने क्या किया है, आ, लाइन बनाई है जो टेंजेंट के क्या है, परपेंडिकुलर है, है ना, और वो वन कॉमा जीरो से क्या कर रही है, पास कर रही है। तो एक बार फिर से बना लेते हैं। तो मान लो ये अपना कर्व है, है ना, और अपन ने यहाँ टेंजेंट बनाया, तो टेंजेंट की इक्वेशन कैसे लिखेंगे अपन, भाई ये मान लो एक्स कॉमा वाई है, तो ये हो जाएगा y माइनस वाई अपॉन में आ जाएगा x माइनस एक्स और इधर dy by D x. तो वाई एक्सिस पे क्या होता है बेटा, कैपिटल एक्स जीरो होता है, तो अपन ये पॉइंट निकालेंगे तो एक्स जीरो होगा। अब कैपिटल वाई के लिए क्या करेंगे, माइनस एक्स उधर मल्टीप्लाई करके वाई ऐड कर देंगे, तो ये आ जाएगा y minus x d y by d x. तो ये हो गया आपका पी पॉइंट। अब पी पॉइंट पे आप टेंजेंट के परपेंडिकुलर चल रहे हो और वन कॉमा जीरो से पास कर रहे हो, तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर चलते हैं और वन कॉमा जीरो से पास कर लेते हैं, कर सकते हैं अपन ऐसा। तो आप स्लोप से भी सोच सकते हो, जैसे टेंजेंट का स्लोप था dy by D x, तो बेटा इसका क्या आ जाएगा minus d x by d y, तो minus d x by d y अपना स्लोप हो गया बेटा। और टू पॉइंट फॉर्म लगा दो वन कॉमा जीरो में और पी में जो ये अपन ने निकाला, तो y minus x d y by d x, इसमें से जीरो हटाएंगे और नीचे हमारे पास आ जाएगा जीरो माइनस वन। अब सिंपल सा है, कुछ नहीं करना है, अब अपन को क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, वहां से हम देखेंगे कि हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे और ग्राफ से अपन डिफरेंशियल इक्वेशन के ये वाले क्वेश्चंस कर सकते हैं वर्ड प्रॉब्लम बेस्ड, ठीक है। नेक्स्ट वाले पर आते हैं, ये काफी आसान सवाल है अपने पास। तो इसके अंदर डिफरेंशिएबिलिटी की बात कर रहे हैं जीरो पे, तो ये ऐसे मेंस में भी आ सकते हैं। तो जीरो पे डिफरेंशिएबल कब होगा बेटा, जब एफ डैश जीरो प्लस और एफ डैश जीरो माइनस पे L H, L H D R H D बराबर आएगा, फाइनाइट आएगा। तो मैं एक बार आपको बता देता हूँ ये कैसे किया जाता है। इधर आप ले लोगे f of zero plus h minus f zero upon h, यहाँ पर एच को ले लेंगे बेटा जीरो प्लस, और इधर ले लेंगे f of zero plus h minus f zero upon h, और यहाँ पे ले लेंगे बेटा एच को जीरो माइनस। तो अब यहाँ पे रखते हैं, इधर पुट कर देते हैं, तो f of zero plus h करोगे तो पी मॉड साइन एच आएगा, है ना। पहले f of zero plus h निकालते हैं, फिर क्यू ई की पावर में मॉड एच आएगा और फिर आर उसके साथ मॉड एच का क्यूब आएगा, है ना। ये तो हो गया आपका f of zero plus h, और एफ ऑफ जीरो के लिए जीरो रखो तो p into sine zero, q into e की पावर जीरो, तो वो तो क्यू बनेगा और आर में कोई मतलब नहीं है। अब अपन यहाँ पे अप्लाई करते हैं बेटा, अगर एच पॉजिटिव है तो ये आएगा साइन एच, है ना, क्यू ई की पावर भी एच होगा, इसमें से अपन क्यू हटाएंगे तो क्यू कॉमन ले लेते हैं, फिर हमारे पास आ जाएगा R h cube upon h. तो अब स्टैंडर्ड लिमिट बनेगी साइन एच बाय एच, तो ये हो जाएगा पी, फिर क्यू के आगे भी ई में स्टैंडर्ड लिमिट बनेगी ये वन, और आर एच स्क्वायर जीरो है, तो आर पे डिपेंड ही नहीं कर रहा बेटा, इसलिए आर पे कोई हमें फर्क नहीं पड़ेगा। अब जब एच नेगेटिव होगा तो ये बन जाएगा माइनस पी साइन एच, है ना, फिर इधर क्यू में भी आएगा ई के साथ माइनस एच माइनस वन और माइनस में आर एच क्यूब और अपॉन में हमारे पास आ जाएगा एच। अब जब आप यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट लगाएंगे तो फिर अब यहाँ पी प्लस क्यू नहीं आएगा बेटा, यहाँ आएगा आपके पास किसके बराबर, माइनस पी आ जाएगा और माइनस क्यू। अब बराबर करेंगे बेटा तो एक तरफ ले जाओगे तो two p plus two q zero है, तो पी प्लस क्यू जीरो आ जाएगा और आर पे डिपेंड नहीं करेगा। तो L H D R H D वाले क्वेश्चन आएंगे, एलिमेंट्री है बट हमें ये आना चाहिए। तो ये डिफरेंशिएबिलिटी निकालना आना चाहिए। डिफरेंशियल इक्वेशन में वर्ड प्रॉब्लम में हम किस तरह से ग्राफ पे इक्वेशन लिखते हैं टेंजेंट की या लाइन की और इंटरसेक्शन पॉइंट निकालते हैं।
एरिया में मैंने आज आपको पोलर फॉर्म बताई है आर के एरिया अंडर द कर्व के लिए, वो ध्यान रखनी चाहिए। इनइक्वालिटी के दोनों तरफ आप डेफिनेट इंटीग्रेशन कर सकते हो, वहां पर हमें कोई दिक्कत नहीं आती है। जब भी फंक्शनल इक्वेशन के अंदर फाइनाइट लिमिट्स के बीच में दे रखा है इंटीग्रल तो आप उसको के के बराबर मान सकते हो। उसके अलावा सीरीज एक्सपेंशन आने चाहिए और लिमिट्स कैलकुलेट करते हुए सब्सटीट्यूशन हो सकता है, तो ये ध्यान रखेंगे, है ना। उसके अलावा अगर रूट्स हैं तो आपको फैक्टराइजेशन आना चाहिए। किंग सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी डेफिनेट इंटीग्रेशन की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं है हर functional equation f dash x में हो, कुछ सब्सटीट्यूशन में भी होती है, तो आपको सब्सटीट्यूशन सोचना आना चाहिए क्लेवरली। मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन में चेन रूल इंपॉर्टेंट है और जो क्वेश्चन में रिलेशन दिया जाता है उसका यूज करना हमें आना चाहिए। और फाइनली लास्ट में हम बोल सकते हैं कि मोनिक पॉलिनोमियल क्या ये हमने सीखा, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ हमें आने चाहिए और पॉलिनोमियल की डिग्री कंपेयर करना आना चाहिए, रूट्स निकाल आना चाहिए। तो ये हमारा Day 1 था JEE Advanced के लिए। एक दो दिन थोड़ा लेट हो गया, बट अब मैं ट्राई करूंगा कि हम कंसिस्टेंटली अगले 100 डेज तक जब तक एडवांस नहीं आता इसे फॉलो करते रहें। तो ट्राई करेंगे अराउंड 1000 एडवांस लेवल प्रॉब्लम करने का। कमेंट्स में आप फीडबैक दे सकते हैं। अगेन ये एडवांस की तैयारी के लिए सोनली, तो आप जब कंफर्टेबल हो एडवांस से तब आप इसे रिविजिट कर सकते हैं। और क्वेश्चन आपको खुद को ट्राई करने हैं पॉज करके, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं काफ़ी सारे, तो उससे घबराना नहीं है। जल्दी मिलेंगे बेटा एक और वीडियो के साथ, तब तक सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और ज़रूर ज़रूर लाइक करें। And thank you everyone for watching the video.